नमस्कार, Poonam Style Cooking में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं aloo matar ki sabji. बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, हर घर में बनती है ये सब्ज़ी। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है। ये हमने चार उबला हुआ आलू लिया है और पचास ग्राम हमने हरी मटर लिया है छील के और दो प्याज, लहसुन की कलियाँ आठ दस, एक वन इंच अदरक का टुकड़ा, तीन हरी मिर्च, दो टमाटर, ये सब का एक साथ हम पेस्ट बना लेंगे। प्याज को ऐसे टुकड़ों में काट के ले लेंगे। सभी को एक साथ हम जार में पीस लेंगे। ये पेस्ट हमारा बनके तैयार है। अब सब तड़का लगाने के लिए हमने खड़े मसाले लिए, कुछ तेज़पत्ता है, एक बड़ी इलायची है, एक चम्मच जीरा है, दो तीन लौंग है, दो तीन काली मिर्च है। इधर हमने गैस ऑन कर दिया है, कढ़ाई रख देंगे। हमने दो टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है, आप कोई भी तेल ले सकते हैं अपने हिसाब से। तेल अच्छा गर्म हो गया है तो हम तेज़पत्ता डाल दिया है। तेज़पत्ता लाल हो गया तो अब हम बाकी सारे खड़े मसाले को एक साथ तड़के में डाल देंगे। इसको पलटे से चला लेंगे हम। अब इसमें हम एक चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इसमें जो बना हुआ पेस्ट था टमाटर प्याज का, वो सब पेस्ट हम डाल देंगे और इसको चला लेंगे हम। इसको अच्छे से चला चला के भूनना है हमको। पेस्ट को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि टमाटर और प्याज का कच्चापन ना निकल जाए मसाले को। अब हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च डाल देंगे। लाल मिर्च को एक साथ में डाल के भूनेंगे। पहले लाल मिर्च को डालने से अच्छा ही फ्लेवर आता है, कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी में। तो अच्छे से भून लेंगे इसको। तो देखिए अभी हमारा टमाटर और प्याज का पेस्ट पकने लगा है। इसको चला चला के ऐसे बीच बीच में चलाते रहेंगे और भूनते रहेंगे। इसको ढक के एक दो मिनट के लिए स्लो आंच पे हम पकाएंगे। तो दो मिनट हो गया है, तभी हम ढक्कन हटा के चेक करेंगे।
अभी अच्छे से पूरा पका नहीं है तो थोड़ा और हम पका लेंगे इसको ढक के। तो दो तीन मिनट बाद फिर से हमने चेक किया तो देखिए अभी हमारा टमाटर और प्याज का पेस्ट पक के तैयार हो गया है, एकदम भून गया है अच्छी तरह से। देखिए अभी तेल छोड़ने लगा है तो इसको हम चला के अब इसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच हमने जीरा पाउडर डाल देंगे इसमें। अब मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फिर थोड़ा दो टेबल स्पून के करीब पानी डाल देंगे ताकि मसाला हमारा अच्छे से पक जाए। अभी मसाला पकने लगा है तो हम इसमें एक चम्मच के करीब नमक डाल देंगे। नमक आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। अब हम मसाले को अच्छे से ढक के स्लो आंच पे दो तीन मिनट पका लेंगे अच्छे से। तो देखिए मसाला हमारा पक गया है तो इसको हम चला लेंगे, चला चला के ऐसे ही थोड़ा और पका लेंगे। अब इसमें हम हरी मटर है वो डाल देंगे। हरी मटर के साथ में पकाएँगे, मसाले में मिक्स करेंगे मटर को। इसको ढक के हमने दो तीन मिनट और पका लिया है। इसको ढक के हम पका लेंगे अच्छे से। देखिए अभी मसाला तेल छोड़ने लग गया है तो इसको अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें जो बॉयल किया हुआ आलू रखा था इसको हाथ से ऐसे ही तोड़ के डालेंगे। तो इस आलू को मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार से ज़रूर ट्राई करना है ये सब्ज़ी। आप अगर सूखी बनाना चाहे तो आप ऐसे ही इसको बना सकते हैं। अभी दो तीन मिनट और ढक के पका लेंगे। इसके बाद इसके ऊपर से आप धनिया डाल के सर्व करें। सब्ज़ी तैयार हो गई है। लेकिन हमको सूखी नहीं बनानी है तो हम इसमें पानी डालेंगे। तो हमने एक गिलास के करीब हमने इसमें पानी डाल देंगे हम। पानी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं अपनी फैमिली के हिसाब से। देखिए सब्ज़ी में उबाल आने लग गया है तो अब इसमें हम आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला डाल के अच्छे से हम पका लेंगे। गरम मसाला डालने के बाद तीन चार मिनट हम और इसको पकाएँगे। गैस को मीडियम ही आंच पे रखना है।
देखिए तो सब्ज़ी हमारी अभी पक के तैयार हो गई है तो हम ऊपर से धनिया कटा हुआ छिड़क देंगे, डाल देंगे इसमें गार्निश के लिए। सर्व करने के लिए सब्ज़ी को बोल में निकाल लेंगे। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। आप अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.